lahsun हमारे शरीर के लिए किस प्रकार से बहुत फ़ायदेमंद होता है, आइए कुछ तथ्यों के हिसाब से आपको समझाता हूँ। एक छोटे से इंट्रो के बाद आप देखिए।
Audio Jungle.
lahsun के अंदर एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है, जिसके कारण शरीर में कोई प्रकार का दर्द में राहत मिलता है। और ज़्यादातर किसी को यदि जोड़ों का दर्द हो तो उसमें lahsun khane se बहुत फ़ायदा होता है, इसलिए lahsun खाना चाहिए सभी लोगों को। और lahsun किसी भी रूप में पाचन शक्ति को मजबूत बनाता है। अगर किसी की पाचन शक्ति बहुत कमज़ोर हो, कुछ भी खाने पीने पर उसके पाचन में दिक्कत होती है, मतलब खाना अच्छे से पच नहीं पाता, उसको बहुत दिक्कत आती है, तो उसको lahsun को अपने नाश्ते में ज़रूर शामिल करना चाहिए और उसको बहुत ही फ़ायदा मिलेगा। और दूसरी बात, अगर किसी को ब्लड प्रेशर की शिकायत होती है तो उसकी खाली पेट में जो है lahsun बहुत फ़ायदेमंद हो सकता है, इसलिए खाली पेट lahsun को खाएं और lahsun khane se ब्लड प्रेशर कंट्रोल रहेगा और, और आपको बहुत आराम मिलेगा। इसलिए lahsun khane se इंसान का इम्यून सिस्टम मजबूत रहता है, क्योंकि lahsun में vitamin B six, vitamin C, इसके अलावा बहुत सारे मिनरल पाए जाते हैं जो शरीर को बहुत अच्छी तरह से डिटॉक्स करते हैं। इसके अलावा सर्दी, खांसी, जुकाम में भी बहुत फ़ायदा होता है। lahsun हमारे लिए बहुत फ़ायदा है, हमारे शरीर के लिए बहुत फ़ायदा है। खाली पेट lahsun खाइए और बहुत सारे लोगों से मतलब रोगों से बचो। खराब खान पान की वजह से शरीर में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा बढ़ जाती है, जो खून में गंदे कोलेस्ट्रॉल मिल जाते हैं। खाली पेट lahsun की दो कली खाने से कोलेस्ट्रॉल की मात्रा घटती है, मतलब खून में कोलेस्ट्रॉल जो अपना बढ़ जाता है वो कम हो जाता है। इसलिए आप लोग lahsun खाइए, उसके बहुत सारे फ़ायदे हैं।
Please subscribe my channel.